जय हिंद दोस्तों, मैं जयसुराज आपके अपने चैनल tech ITI diploma पर आपका स्वागत करता हूं। हम लोग अभी मापक और मापक औजार देख रहे थे, जिसमें हमने कल आपका बहुत मापन की विधियों को देखा था और स्टील रूल को देखा था, try square देखा था और कैलिपर्स को देखा था। इसके बारे में अच्छे से पढ़े थे, आपको कल प्रैक्टिकल करके दिखाए भी थे। आज हम लोग कोण को मापने वाले कोण मापक औजार के बारे में देखेंगे। कोण मापने वाले जो औजार होते हैं जनरली जिनके बारे में आपको इंटरव्यू में या एग्जाम में पूछा जाता है, bevel square बहुत इंपॉर्टेंट है। कम्बिनेशन बेवेल स्क्वायर ये भी एंगल मेजर करता है, कोण मापन करता है। और फिर combination set ये भी एंगल मेजर करने के लिए जो एग्जाम में पूछे जाने वाले आपको याद रहना चाहिए। तो देखिए अब पहला देखते हैं bevel square. देखिए बेवेल का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा उसका कुछ बेवेल मतलब एक किनारे, जैसे अगर ये होता है ऐसे कुछ एंगल पर झुकाव होता है, आर्क कटी होती है, तो ऐसे चीज़ को ही बेवेल कहते हैं। तो देखिए ये आपका bevel square ये बना हुआ है, इसकी डायग्राम है। इसमें क्या करता है, देखिए हमने कल try square देखा था ना, तो पूरी try square के ही समान है। Try square में क्या था, ओनली 90 डिग्री का ही एंगल चेक होता था, पर इसमें किसी भी एंगल में इसको झुकाया जा सकता है। ये देखिए जॉब रखा हुआ है और जॉब में देखिए कल भी हमने पढ़ा था स्टॉक होता है, ब्लेड होता है। स्टॉक का मटेरियल भी आपको बताया था क्या होता है, कास्ट आयरन होता है। ब्लेड का मटेरियल आयरन का होता है। अब देखिए कल तो ये तो, अगर try square होता तो ये पूर्णतः 90 में ब्लेड होता है इसके ऊपर, परंतु इसमें क्या होगा कि ये किसी भी ये इस किसी झुकाया जा सकता है, यहाँ पर ये करके इससे टाइट कर देते हैं स्क्रू से, तो ये किसी भी एंगल में इसको झुका के इसका एंगल चेक किया जा सकता है कि ये जॉब अपना किस एंगल में है। तो इसका जो पहला काम आता है कि जॉब की एंगल चेक करेगा। पहला इसका काम क्या है, जॉब का एंगल चेक करेगा। bevel square का पहला काम जॉब का एंगल चेक करेगा। दूसरा, जॉब पर मार्किंग भी करना होगा, किसी एंगल में मार्किंग करना हो तो इसको जॉब के ऊपर ऐसे रख देंगे, ये अगर जॉब है तो इसके ऊपर ऐसे जब रख के उसकी मार्किंग कर देंगे, तो इस तरह से मार्किंग किया जा सकता है। तो दूसरा, उसकी जॉब के किसी भी एंगल में मार्किंग किया जा सकता है। और देखिए इसका तीसरा काम क्या है, बेवेल के किनारों को भी चेक करता है। वेल्डिंग में जब बेवेल उसके हो जाते हैं ना, वेल्डिंग के जब बेवेल किनारे बनते हैं, वेल्डिंग में जब जब वेल्डिंग करते हैं ना, तो ऐसे उसमें वो बेवेल रहते हैं, तो इसके किनारों को भी चेक करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ऐसे वेल्डिंग किया जाता है तो ये ऐसे होता है, तो ये ऐसे बेवेल्स इसको बोलते हैं। तो इसके किनारों को चेक करते हैं, तो ये इसका bevel square का मेन पर्पज है कि ये किसी भी कोण को माप लेता है।
ठीक, इसके तीन हमने आपको फंक्शन बताया। अब आइए कॉम्बिनेशन बेवल स्क्वायर को देखते हैं। अब देखिए कॉम्बिनेशन बेवल स्क्वायर क्या है कि यह अधिक अनियमित सतह को चेक, सतह को चेक कर लेता है। इसी का ही सुधरा रूप है, बेवल स्क्वायर का ही सुधरा रूप ये कॉम्बिनेशन से बेवल स्क्वायर है। इसमें देखिए एक तो स्टॉक हो गया और ये ब्लेड हो गया, तो इसको एक दो ब्लेड होते हैं, एक को मेन ब्लेड बोलते हैं, एक को क्या बोलेंगे, सहायक ब्लेड बोलते हैं। अब इसमें भी देखिए ये खांचे दोनों में कटे होते हैं, इसमें सिर्फ ब्लेड पर खांचे कटे थे, इसमें दोनों में खांचे कटे होते हैं। इसका मटेरियल सेम मटेरियल एग्जाम में पूछा जाता है किसका बना होता है, सारे पार्टों का नाम भी आपको याद होना चाहिए कि इस पार्ट को क्या बोलेंगे, इस पार्ट को क्या बोलेंगे, इस पार्ट को क्या बोलेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है सहायक ब्लेड, मेन ब्लेड और स्टॉक, ऐसे एग्जाम में आपके आते हैं और किस मटेरियल के बने हुए हैं ये भी एग्जाम में आता है, तो इसको आप लोग अच्छे से देखें। अब देखिए कॉम्बिनेशन बेवल स्क्वायर को हम यूज कैसे करते हैं, तो क्या करेंगे, देखिए ये अपना मटेरियल रखा हुआ है, देखिए कह रहा है कि यह अनियमित सतह, कैसा अनियमित सतह को चेक करता है। तो देखिए इसमें तो ये सीधे सीधे सतह थी, अनियमित नहीं था, पर इसमें देखिए वो ये ऐसे गहरा है, तो ऐसे जब सतह को जब चेक करें, इसीलिए इसे अनियमित सतह बोल दिया। जब इसको चेक करना होगा तो देखिए इसका क्या करते हैं, पहले इसका जो सहायक ब्लेड है उसको नीचे रख दिए, फिर सहायक ब्लेड से क्या जुड़ा है, मेन ब्लेड जुड़ा है, तो ये इस रिवेट्स देखिए मेन ब्लेड यहाँ से जुड़ा हुआ है। फिर इसके बाद क्या करते हैं, ये स्टॉक को इसके ऊपर इसे टिका देते हैं। तो देखिए ये, ये जो झुकाव बता रहा है, ये झुकाव को हम आराम से यहाँ मेजर इसे करके लॉक करके फिर आराम से इसको मेजर कर सकते हैं कि ये कितना एंगल है। तो इस तरह से ये देखिए अनियमित सतह को चेक कर ले रहा है। तो देखिए बेवेल स्क्वायर और इसमें आप अंतर आप समझ गए, कॉम्बिनेशन बेवेल स्क्वायर में क्या अंतर है, ये अनियमित सतह को चेक करता है, ये किसी भी कोण को माप सकता है। अब आइए जो बहुत आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कॉम्बिनेशन सेट, जो एग्जाम में आता है, इसका ड्राइंग भी आपको अच्छे से याद होना चाहिए क्या-क्या होता है। दस जो आपके क्वेश्चन में भी आते हैं, ये diploma में भी बहुत अच्छे से आता है, इसके बारे में ड्राइंग बनाना, इसके पार्टों के बारे में जानना। तो देखिए ये क्या है, एक कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन क्या मतलब कह रहा है कि हम बहुत सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन करके बनाया गया है। यह क्या काम करता है, कोण भी मेजर करता है, समतलता भी चेक करता है, लंबाई भी चेक करता है, गहराई भी चेक करता है, ऊंचाई भी चेक करता है, मेजर करके आपको देता है। तो हम देखेंगे कैसे कैसे सबको चेक करता है। इसके देखिए पहले पार्ट्स देख लेते हैं कौन कौन सा है। देखिए सबसे पहले तो स्टील रूल है, तो स्टील रूल हो गया, ये देखिए फोर्थ नंबर पर स्टील रूल है। अब इसके ऊपर देखिए क्या लगा हुआ है, स्टॉक हेड बोलते हैं, तो फर्स्ट नंबर स्टॉक हेड ये है। फिर इसमें क्या लगा है, ये प्रोटेक्टर हेड बोलते हैं इसे, तो ये प्रोटेक्टर हेड है। और फिर ये सेंटर हेड है, ये क्या है, सेंटर हेड है। अब देखिए स्क्वायर हेड का क्या काम है? स्क्वायर हेड में ये अभी इसको एंगल देख लेते हैं। ये देखिए 90 पर होता है, तो ये 90 डिग्री पर ये झुका होता है, लंबवत होता है, और ये 45 डिग्री पर झुके होते हैं। तो इसके फंक्शन देखिए क्या काम ये करता है। ये क्या काम कर लेगा, अगर हमारा कोई जॉब ऐसे रखा हुआ है, जैसे ये जॉब है अपना, अब इसकी हमें ये ज्ञात करना है कि गहराई कितनी है। जैसे ऐसे जॉब है, इसकी गहराई हमें चेक करना है। तो हम क्या करेंगे, कॉम्बिनेशन सेट को इस पार्ट को यहाँ लाएंगे, ऐसे लाएंगे और लगाएं ऐसे करके ऐसे, ये देखिए इसको सपोर्ट देने के लिए होता है। तो ऐसे चेक कर सकते हैं कि इसकी गहराई कितनी है। तो पहला जो इसका काम क्या है, ये गहराई चेक करने के लिए हो गया। और यही देखिए इसकी दूरी भी इससे हम चेक कर सकते हैं और हाइट भी चेक कर सकते हैं। हाइट कैसे चेक करेंगे, हाइट के लिए जैसे इस जॉब को ऐसे रख देंगे तो ये हाइट भी चेक कर लेगा। तो इस तरह से ये दूरी, गहराई, हाइट मतलब कोड चेक कर रहा है। अब देखिए इसमें और देखते हैं कि इसमें और पार्ट्स क्या है। देखिए इसको करके फिर इसको ऐसे लॉक कर देते हैं, यहाँ पर जैसे इसको लाएंगे फिर ऐसे लॉक कर देंगे, फिर अपना मेजर ऐसे ले सकते हैं। तो आप देख रहे हैं स्क्वायर हेड के बारे में, स्क्वायर हेड ऐसे यूज किया जाता है। अब इसमें देखिए <clears throat> स्पीड लेवल लगा होता है। स्पीड लेवल क्यों लगाया जाता है? स्पीड लेवल देखिए किसी चीज़ की लेवलिंग चेक, लेवल नाम है ना, तो लेवल का मतलब होता है लेवलिंग चेक करना। आप गांव में देखे होंगे बच्चे, घर और जब बनता है तो मिस्त्री क्या करता है, एक पानी का ये सिरा लेता है पाइप में, एक ये लेता है, फिर लेवल मिलाता है कि दोनों के पानी का लेवल बराबर है कि नहीं। तो वैसे ही इसमें कुछ फंक्शन होता है। इसमें एल्कोहल स्पीड लेवल में क्या होता है कि ऐसे ये है आपका, ठीक, ये एल्कोहल भरा होता है, ऐसे आपको दिखेगा। तो ये एल्कोहल भरा होता है और ऐसे ये लगा होता है, तो एल्कोहल ये बबल्स होता है, ये पूरा इसमें एल्कोहल भर देंगे, थोड़ा सा एयर गैप छोड़ देंगे। तो एयर गैप क्या होता है, अगर सतह समतल होगी तो ये क्या होगा, बीचों बीच एयर होगा। अगर समतल नहीं है तो फिर कहाँ होगा, तो ये अगर ऐसे हुआ, अगर मेरा जॉब ऐसे है, कोई जॉब हमारा ऐसे है, तो इस, इसमें देखिए एयर जब रखेंगे ना स्पीड लेवल, तो इसके एयर बबल्स, एयर कहाँ जाता है, ऊपर जाता है, तो एयर बबल्स यहाँ आ जाएगा और आपका लिक्विड सब इधर आ जाएगा। तो पता चलता है कि ये सतह ऐसे झुकी हुई है। तो हम क्या करते हैं, धीरे धीरे इसको झुकाते हैं। जब झुकाएंगे तो एयर बबल नीचे आता जाएगा, तो पता चलता है कि हमारा थोड़ा सा कम हो रहा है। फिर इसको क्या करते हैं, जब ये बीचों बीच में आ जाए, जब इस तरह से ये बीचों बीच में आ जाएगा, जब ये पूरी तरह से ऐसे हो जाएगा तो ये एयर क्या हो जाएगा, बीचों बीच आ जाता है। तो हम कहते हैं कि ये पूरा लेवल में है। तो ऐसे fitter के बच्चों को ये लेवलिंग बहुत अच्छे से कराया जाता है। आप जाएंगे किसी प्लांट इंडस्ट्री में तो लेवलिंग आपको करने आना चाहिए कि क्या होता है, स्पीड लेवल क्या होता है, इसके बारे में आप समझ गए। आइए अब नेक्स्ट चीज़ देखते हैं।
इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आपको एग्जाम में रिवीजन के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट, अ, सारे टॉपिक्स यहाँ लिखे हुए हैं जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। देखिए इसका मटेरियल पूछा जाता है, ये किस मटेरियल का बना होता है, तो स्क्वायर हेड किसका बना है, कास्ट आयरन का बना है। स्क्वायर हेड हुआ, चाहे इसका प्रोटेक्टर हेड हुआ, चाहे सेंटर हेड हुआ, ये तीनों हेड किसके बने होते हैं, कास्ट आयरन के बने होते हैं। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। और इसका ब्लेड किसका बनता है, स्टेनलेस स्टील का बनता है। अब इसकी साइज किस किस के साइज में आती है, 20 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर लंबाई में ये आते हैं, ठीक ना। तो ये आपको साइज की ब्लेड किस मटेरियल का बनता है, स्टेनलेस स्टील का बनता है और ये 20 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर के बीच में होता है। अब देखिए, अब दूसरा टॉपिक इसका चलते हैं, प्रोजेक्टर हेड क्या काम करता है। देखिए प्रोजेक्टर हेड में देखिए ये 0 से लेके 180 तक एंगल बने होते हैं, पूरा 180 तक यहाँ तक आ जाएगा। तो ये एंगल बने होते हैं। इसमें भी एक स्पीड लेवल लगा हुआ है, स्पीड लेवल वही है, इसको बैलेंस करने के लिए, समतलता को चेक करने के लिए होता है। और इसमें भी ये देखिए एंगल में किसी भी जॉब को इस एंगल में झुकाकर चेक किया जा सकता है कि ये कितना एंगल बनाता है। तो देखिए अब ने ये क्या कर रहा है, एंगल चेक कर रहा है। इससे पहले क्या क्या चेक होता था, हाइट चेक होता था, गहराई चेक होती थी, फिर समतलता चेक हो जाती है और इससे कोई कोण भी चेक हो जाता है, इसीलिए इसका नाम कॉम्बिनेशन आ रहा है। देखिए अब इसका भी कुछ काम है। ये थर्ड, ये क्या कर, क्या करता है, सेंटर हेड। सेंटर हेड में क्या काम करता है, ये सेंटर निकालने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अब सेंटर कैसे निकालते हैं, सेंटर निकालने के लिए हम जॉब को यहाँ पर ला देते हैं, जॉब को हम ऐसे रख देंगे, ठीक। जब जॉब को हम यहाँ रखेंगे तो ये देखिए हम आपको ये इसके सेंटर से ऐसे सेंटर, सेंटर लाइन खींच लेते हैं और फिर इसी को हम ऐसे उठा के या इसी को अपने जो सिलेंडर का वो जॉब है इसको घुमा लेते हैं, फिर इधर से भी एक सेंटर खींच लेते हैं। ये ऊपर उठ जाएगा तो फिर खींचेंगे तो ये बीचों बीच आ जाएगा। तो ये पॉइंट पर आपका क्या हो जाएगा, जहाँ कट करेगा वहाँ पर पता चल जाएगा कि सेंटर निकाल रहा है, ये सेंटर है। तो इस तरह से ये मल्टी फंक्शन के लिए इसका यूज किया जाता है combination set, और एग्जाम में बहुत बार आता है, आपको कभी लिखना भी पड़ा इंटरव्यू में कोई पूछे तो आपको ये सब मालूम होना चाहिए। और अक्सर मैं, मैंने देखा हूँ skill test है चाहे इंटरव्यू में इसके बारे में पूछा जाता है और अलग-अलग पार्ट्स के बारे में पूछा जाएगा, फिर सबके फंक्शन पूछे जाएंगे कि इससे क्या करेंगे, इससे क्या करेंगे, इससे क्या करेंगे। तो आपको ये वीडियो बहुत सहायक होगा कि ये आपका फंक्शन है, इस, इसका नाम क्या है। तो इस तरह से हमने आज कोण मापने वाले औजार को देखा।
दोस्तों आज हमने क्या क्या पढ़ा, इसमें देखिए हमने कोण मापने वाले औजार bevel square, combination bevel square और कॉम्बिनेशन सेट के बारे में पढ़ा। जो तीनों क्या करते हैं, एंगल मेजर करते हैं। और कॉम्बिनेशन सेट आप देखेंगे एंगल के साथ गहराई, हाइट, समतलता चेक करता है, कोई एंगल चेक कर सकता है और सेंटर निकाल सकता है। और इसमें बेवल स्क्वायर में पढ़ा कि जीरो से 180 डिग्री किसी भी मापते थे, जबकि हमने कल try square जो देखा था वो ओनली 90 डिग्री चेक करता है। और ये वेल्डिंग का बेवल भी चेक करने के लिए होता है बेवल स्क्वायर। इसमें कॉम्बिनेशन में इसका सुधरा हुआ रूप होता है, ये अनियमित सतह को चेक कर लेता है। ये कॉम्बिनेशन बेवल स्क्वायर का डायग्राम है, इस डायग्राम को आप अच्छे से याद रखिए। और कॉम्बिनेशन सेट जो है ये चार इसके पार्ट्स में है, स्क्वायर हेड ये है, प्रोटेक्टर हेड ये है, सेंटर हेड ये है, स्टील रूल, इसमें ब्लेड की स्टील रूल होती है जो स्टेनलेस स्टील की बनी होती है, 20 से 60 सेंटीमीटर के साइज का आता है।
गहराई चेक करने के लिए होता है, इससे दूरी चेक हो जाती है, हाइट भी चेक हो जाती है। और ये देखिए 45 पर झुकी होती है, 90 पर झुकी होती है, यहाँ स्पीड लेवल लगा होता है और यहाँ भी स्पीड लेवल होता है। ये किसी भी एंगल को चेक कर सकता है, इससे सेंटर निकाल सकते हैं। तो इस तरह से हमने आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोग के बीच में चर्चा किए, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन में भी पूछा जाएगा। तो आप ऐसे ही हमारे साथ जुड़कर स्टडी करते रहिए। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें। Thank you.